अब मोशन सेंसर में रिस्पोंस आ रही, एम फ मीटर में नहीं आ रहा, थर्मो मीटर में नहीं आ रहा, किसी नाइट विजन कैमरा में नहीं आ रहा, क्यों भाई, जब भूत है तो वो तो सारे गैजिट में रिस्पोंस देगा ना What's up ladies and gentlemen, स्वागता आप सभी का फिर से एक new वीडियो में और मेरे पीछे एक घर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये घर देखते ही कुछ लोग समझ गे होंगे कि मैं अभी कहां पे हूँ, मैं हूँ अभी महराश्टर में एक haunted house के सामने, और यही रिजन था कि इस बार वीड मिले यहां पर शूट करने की, क्योंकि मेरी जो पिछली वीडियो थी ना, वो लोगों ने देख ली थी और काफी लोग ना oppose कर रहे थे कि यार इस टाइप की वीडियो आप यहां पर बना रहे हो, गलत है ये, लेकिन फिर भी काफी लोग सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि सब उने बोला क्यार, इस बंदे ने जो रियालेटी में हुआ है, वो स्टोरी सुनाई है, उसके अलावा अपनी तरफ से कुछ गलत बात थोड़ी करी है, कुछ बूत बूत थोड़ी दिखाया है, तो इस करके भाई, लोगों ने परमीशन दिलवा दी थी, और फिर से हम यहां तरीके से पैरानोर्मल इन्वेस्टियेशन करते हैं गैजेट्स के साथ में, और मैं तीन नाइट विजन कैमरा और दो इन्फरारेड कैमरा भी लेके आया हूँ, इस लोकेशन के लिए, ताकि भाई, अगर कुछ भी इसमें हलचल होती है घर के अंदर, तो वो हम एग्जेक इस गर में एक फैमिली रहती थी, जिसमें माबाप और बेटा था, और जब उस बेटे की शादी कर दी थी ना, तो शादी करने के बाद में उसकी वाइफ आई थी यहाँ पे, और वाइफ आई थी उसके कुछ महीनों तक तो कोई दिक्कत नहीं थी, सब कुछ सुक शानती स चल रहा था, फिर उसके बाद में जब उसकी वाइफ प्रेगनेंट हुई, और उनका जब एक बच्चा हुआ, तो भाई सारा गेम चेंज हो गया, क्योंकि वो बच्चा एक नॉर्मल बच्चा नहीं था, वो बच्चा शैतान था, ऐसा गाउंवालों का कहना था, उसका री गाउंवालों ने बोला कि भाई साब, ये कोई नॉर्मल बच्चा नहीं है, ये एक शैतान है, और इसको जिसने जनम दिया है, ये भी कोई नॉर्मल औरत नहीं है, ये डायन है, ऐसा बोला गया, और उसके बाद में गाउंवालों ने बोला कि भाई, इसके बच्चे को तो अभी के अभी मार के दाबना पड़ेगा और जब उसके ओ, भाई मार के दाब रहे थे या जला रहे थे जो भी वो कर रहे थे वो जब वो करने लगे तब उसकी मा का असली रूप देखने के लिए मिला भाई साथ, वो बंदी एकदम से पागल हो गई थी एकदम से उसका आकार भी बदल गया उसकी लुक भी चेंज हो गई और एक डायन जैसा उसने आकार ले लिया उस दिन के बाद से भाई साब इस घर को भी खाली कर दिया गया यहां के आसपास में गाउं में जितने घर थे उन्होंने भी अपना घर खाली कर दिया और लोग कहते कि आज भी वो डायन इसी घर में रहती है यहीं आसपास गुमती है और रात को कोई आ जाता है तो भाई उसको मार देती है पलस उसकी काफी लोगों ने रोने की आवाजे सुनी है रात को तो भाई डायरेक्टली एक जो एक्सपीरेंस वाली बात होती न तो वो तो हमने पिछली वीडियो में ले ली थी इस वीडियो में हम करेंगे पैरानोर्मल इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल डिटेल में अलग अलग गैजट्स के साथ में पहले में आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा जिसने पिछली वीडियो नहीं देखे उसको थोड़ा सा घर दिखा देता हूँ कि कैसा घर था है कितने रूम थे क्या थे ताकि आपको एक आईडिया लग जाए पूरी लोकेशन का फिर शुरू करते है भाई अपनी इन्वेस्टिगेशन तो देखोगे तो आर जहां से एंट्री हमने मारी है एंट्री मारते ही ये एक रूम है ठीक है आप उपर देखो 36 की बहुती डिफरेंट स्ट्रक्चर है जैसा महराश्टर में हुआ करता था पहले और इसमें न दो घर अटेच अगर देखा जाए तो जो ये वाली साइड है ये वाली साइड जो इधर के रूम है ये सारे रूम पहले के बने हुए है उपर आप छट देखो सब पहले की बनी हुई है लेकिन जो इधर वाली साइड है ये वाली उन्होंने बाद में बनवाई थी नए तरीके के पूरे रो मैटेल यूज किये थे तो आपको देखके आइडिया लग रहा होगा कि है ये एक ही घर लेकिन ये दोनो डिफरेंट स्ट्रक्चर है तो भाई ये सीन है यहां का पलस अगर आप इधर की तरफ देखोगे तो इधर की तरफ ना कुछ और रूम भी थे जो पूरे के पूरे टूट गया है मैं इधर से दिखाता हूँ आपको यहां से अगर आप देखोगे ना तो भाई ये रूम पूरे के पूरे टूट चुके हैं अभी यहां पे रूम था किचन था बात रूम था क्या था वो किसी को भी नहीं पता लेकिन जो भी था इधर का स्ट्रक्चर तूट गया है अभी यह नहीं पता की यह तूटा है इसके पीछे कोई पैरनॉरमल एक्टिविटी का काम है की क्या है लेगि इधर के देखो सारा का सारा पूरा मलवा आपको ऐसे कैसे दिखाई दे रहा होगा तो यही है पूरी लोकेशन और अगर इधर की तरफ से आप देखना चाहिए खुतुम आपको एक दो रूम दिखा देता हो अंदर से ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि भई कैसा घर था जहाँ पे वो लोग रहा करते थे और जहाँ पे यह हाथसा हुआ है यह देखो इधर की तरफ देखो यह वाला जो एरिया है ना यह मेरे को लग रहा है मोस्ट प्रोबैबली यह वाला एरिया जो है यह किचन एरिया था उसका रेज़न यह है कि जैसे हम स्लैप बनाते है अपने घरों में आजकल उन लोगों ने भी बनवा रखी थी लेकिन उनकी ऐसी पत्थर वाली स्लैप थ करता होगा अगर आप देखोगे तो पिछली बार से इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा पिछली बार यहां पर जो यह खिड़की थी यह खिड़की ऐसे प्रोपर खिड़की की तरह थी लेकिन अब यह ईटे किसने तोड़ दी या खुद से किसी को बहुत डिटेल में एक एक चीज देखनी हो कि यहां पर यहां पर यहां पर यह तो वो पिछली वीडियो देख लेना मैं लिंक डाल दूँँ डिस्क्रिप्शन में अभी मैं आपको ना सीधा इन्वेस्टिगेशन का पार्ट प्ले करके दिखाता हूँ तो भाई इस पूरे घर के अंदर ना मैंने अलग अलग जगा पे नाइट वीजन और इन्फरा रेड कैमरा सेट अप कर दिया है और अगर आप पीछे की तरफ देखोगे तो यहां पे मैंने उधर रख दिया मोशन सेंसर इधर रख दिया एमफ मेटर और उसको लाइट को थोड़ा साइड करो तो हम आपको दिखा देता हो मोशन सेंसर प्रोपरली वर्किंग कंडिशन में है की नहीं यह देखो मेरे पास जाती इसने मोशन कैप्चर कर लिया है लाइट मैंने इसलिए साइड में करवाई है क्योंकि हो सकता है कि लाइट अगर हम डाइरेक्ट मार के रखेंगे तो उसके बाद मैं आपको यही नहीं दिखाई दे के यह ओन हुआ भी है कि नहीं खेर अभी बिल्कुल प्रोपर कंडिशन में है बीच बीच में आपको दिखाने के लिए थोड़ा बहुत जूम करके भी दिखा दियो भाई ताकि एमफ मेटर की लाइट वग दिखरी ही चल रहा है इस जगह का तो टेंप्रेचर के लिए तो कोई भी फ्लक्ट्वेशन वाली बात नहीं है स्टार्ट कर लेते भाई अपनी इन्मेस्टिएशन कुछ बातचीत पूछ लेते और थोड़ा सा कैमरामेन भी जहां पर थोड़ा बहुत आगे पीछे हो रहा है तो मैं आपसे यह विंती करूँगा कि आप हमारे आसपास आजाईए अगर हाप अगर आप हमारे आसपास आओगे तो सामने मैंने दो चीज रखी हुई है उस वाली चीज में सफेद कलर की लाइट जल जाएगी और इधर वाली चीज में कुछ रंग बिरिंगी ला बात करने का एक जरिया है इन चीजों का आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुचेगा ये मेरा वादा है आपसे अगर आपको कोई भी नुकसान इन चीजों से पहुचता है तो मैं आपको कहता हूँ अपनी खुद की इच्छा से आप मुझे नुकसान पहुचा देना मैं य इनके हाथ लगा के देखिए या इनको हिला के देखिए कुछ भी करके देखिए मुझे पता चल जाएगा कि आप हो यहाँ पे ओए यह दिखी थी एम एफ मीटर में एक दम से तीन लाइट जली है मैं आपसे कैना चाहता हूँ अगर अभी अभी आपने इस समान के साथ में कुछ छेड़ चाड़ करी है तो क्या एक बार आप वही छेड़ चाड़ उस समान के साथ कर सकते हो जो भी आपने अभी इसके साथ किया था चाहे आपने दूर से किया था या पास से किया था जैसे भी किया था क्या वही चीज़ एक बार दुबारा कर सकते हो उसके साथ में देखिए अगर आप कुछ नहीं करोगे तो फिर मुझे पता नहीं चल पाएगा आपकी यहां होने का आपको कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा तभी हम कुछ बात कर पाएंगे क्योंकि मैंने सुना है ऐसा कि आप से आपके बेटे को छीन लिया गया था जिसकी वज़े से आप बहुत ज़्यादा गुसे में आ गए थे और लोगों ने आपके लिए बहुती अलग अलग परकार के शब्दों का प्रयोग किया लेकिन मैं यह मानता हूं कि जैसा लोगों ने बोला वैसे नहीं हो आप बहुती अच्छे इनसान हो मैं सिर्फ आप से यही बात करने यहां पर आया हूं क्या आप मुझे सुन पा रहे हो अगर आप मुझे सुन पा रहे हो तो क्या इसके साथ में कुछ छेड़ चाड़ कर सकते हो अगर आप मुझे सुनिया देख पा रहे हो चाहे आप मेरे पास हो या दूर हो क्या आप मेरे आस पास आ सकते हैं एक बार बस मैं आप से विंती करता हूँ अगर आप हो हमारे आस पास तो आप हमसे बात करिए आप किसी भी तरीके से हम बात कर सकते हैं किसी भी तरीके से हम आप से बात कर सकते हैं आप अगर इनके साथ में हमसे एक कॉंटेक्ट बनाना चाहो तो भी बना सकते हो आप अगर डायरेक्ट कुछ करना चाहो आप खुद को हमें दिखाना चाहो तो भी आप हमें दिखा दो आप कुछ आवाज करना चाहो तो वो भी आप करके दिखा सकते हो हम आपको देखना चाहते हैं आपको सुनना चाहते हैं आपके बारे में जानना चाहते हैं और अगर आपको किसी भी परकार की कोई मदद चाहिए तो वो हम आपकी करना चाहते हैं, उसके लिए आपको हमारे आसपास आना पड़ेगा, हमें बताना पड़ेगा कि आप हो यहाँ पे. कुछ खास रिस्पॉंस नहीं आ रहा है, और मैं एक बार कैम्परा मैंन को कमवा, यहाँ पे भाई अगर फोकस करके टाइम दिखा पाए, तो टाइम देख लो, एक बज़ के पांच मिनट हो रहे हैं, आपको शायद डंक से दिखेगा नहीं क्योंकि बहुत ही आदाना, कन्फ यूजिंग सी है, इसकी सुईया, बनम आपको भी गूगल टाइम भी चैक करा दूँआ, उससे फिर तो आपको अच्छे से आइडिया लग जाएगा, भाई मेरे को लग रहा है कि, या तो कोई है नहीं आपे, और अगर कोई है तो वो हमसे बात नहीं करना चाह रहा है, या पर हम अच्छे तरीके से आपको कुछ दिखा पाएं, नहीं पर भी कोई रिस्पूंस देखने के लिए नहीं मिला, इसलिए मैं बाहर की तरफ आगया हूँ, क्योंकि मुझे लगा कि क्या पता अंदर किसी भी रीजन से अगर हमारे साथ में कॉंटेक्ट नहीं बन पा रहा है, तो शायद से बाहर बन जाए, तो आओ, मोशन सेंस सेंसर को और एमेफ मीटर को दोनों को हुना आसपास रख देते हैं यहां पर इस तरीके से, और हम थोड़ा सा साइड में चले जाते हैं, ताकि प्रोपरली हम देख सकें कि कहां पर क्या है, थोड़ा सा ना कैमरा मैन को मुवमेंट कबरतनी बंद करनी पड़ेगी, हलचल कैप्चर होती रहेगी, बिल्कुल भी मत हीलियो, देखते हैं, तेज़ पनरा सेगिंड गेट करते हैं, मेरे ख़्याल से, ओफ हो जाएगा, मोशन सेंसर, नहीं होगा तो में फिर से थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, और ये भी एक रीजन है, कि तीन चार घंट से हिलते ही देखो मैं थोड़ा सा कैमरे के पास जा रहा था देखने के लिए इतने में तो हिल गी है चलो कोई बात ने बार दोबारा लाइट ओफ होने देते हैं इसकी और फिर सवाल जवाब करते है क्या कोई है यहां पर हमारे आसपास अगर कोई है हमारे आसपास तो सामने मैंने दो समान रखे हैं क्या आप इनके आसपास आ सकते हैं एक बार मैं आपसे कहना चाहूँआ कि यह मैं आपसे लास्ट बार पूछ रहा हूँ इसके बाद में मैं यहां से चला जाऊँगा तो अगर आपको मेरी कोई भी मदद चाहिए हो तो यही सही मोका है मुझ से बा कि आपको आप में दम नहीं है कि बिल्कुल भी आप हमसे ड़ते हो इसलिए आप हमारे आसपास नहीं आ रहे हो बाए सब ये क्या हुआ थोड़ा सा पीछे आ मुझे लग रहे हमारी ही मुवमेंट कैप्चर कर रहा है और पीछे और पीछे और पीछे जूम कर ले इसको अब जूम कर ले कैमरे को ना और जूम कर ले हापास ऐसे रख ले अब ठीक है अब ठीक है ऐसे रख ले इसको ना हैंने पहले देखाई था कि मेरे हलका सा हीलते ही मोशन उठा लिया था इसने तो एक बार इसको बंद नहीं देते हैं अब हम सके थोड़े से दूर आ चुके आगर अभी भी एक मोशन केप्चर कर लेगा तो हमें पता चल जाएगा यगा ये लो ये लो ये लो ये लो ये लो हम इतनी दूर खड़े वे इस से किसी को ये न लगे कि हम काफी पास है अब कर ले जूम क्या आप हमसे बात करना चाह रहे हो अगर आप हमसे बात करना चाह रहे हो तो क्या फिर से इस सफेद लाइट के पास आ सकते हो फिर से इसमें लाइट जला सकते हो अभी जलाई थी अगर आप फिर से इसमें लाइट जला दो गए तो मुझे पक्का येकिन हो जाएगा क्या आप हो यहां पे क्या हुआ आप डर गई क्या अभी तो जैसे मैंने बोला था आप डर गए तब तो आपने एकदम से लाइट जला दी थी अब आप फिर से डर गए हो ऐसा लग रहा है मुझे अगर नहीं डरे हो तो आप आओ ना सामने एक बार फिर से कुछ छेड़ चाड़ करके दिखाओ ना मैं ये बोलने वाला था भी मुझे लगता है आप में दमीनी है ठीक है ठीक है अगर आप इसी तरीके से बात करके हमें दिखाना चाह रहे हो तो मेरा एक और सवाल है अभी इसको लाइट को बंद होने दो उसके बाद में मैं आपसे सवाल पूछता हूँ क्या आप वही हो जिसे यहां के लोग डायन बोलते हैं अगर आप वही हो तो फिर से इसमें लाइट जला के दिखाओ अगर आपको डायन शब्द ठीक नहीं लगा है तो मैं आपको बताना चाहूँगा लोग ऐसा बोलते हैं हम ऐसा नहीं मानते क्या आप वही हो जिनके बच्चे को उन से चीन लिया गया था क्या वही हो जिसके बच्चे को यह बोला गया था भाई वही है थीक है अब आप थोड़ा सा दूर जाओ इसका मतलब आप अभी भी यहीं रहते हो यह ले यह ले यह ले यह ले जवाब देख तू ठीक है एक बार फिर से पीछे चले जाओ आप एक बार जवाब देखे हाँ इसी तरीके से पीछे चले जाये करो ताकि हमें फिर बाद में ये देख पीछे पीछे चले जाना आपको आगे नहीं आना अब जवाब दो और पीछे चले जाओ क्योंकि आप इसके आसपास ही रहोगे तो बिलकुल ये लाइट जलती ही रहेगी हमें पता ही नहीं चलेगा आप क्या कहना चाहरे हो बस आप एक बार करीब आया करो फिर आप फिर से दूर चले जाया करो अगर आप इस जगा को छोड़कर जाना चाहते हो तो फिर से इस लाइट में फिर से कुछ रचल करके दिखाईए तो इसका मतलब आप हमेशे यही रहना चाहते हो आप इस जगा को बिल्कुल भी छोड़ कर नहीं दा भाई यह देख ठीक है समझे हम आपकी बात ठीक है ठीक अब आपके बात समझगे आप चले जाएए पीछे फिर से क्या आप ऐसा कुछ चाहते हो जिसमें आपको हम लोगों की मदद चाहिए अगर आपको हमारी कोई भी मदद चाहिए तो आप फिर से इसमें कुछ लाइट जला के दिहाईए और ये गोल चीज़ के साथ एक और चीज़ रखी हुई है कि आप इसके साथ कुछ छेड़ चाट कर सकते हो ठीक है तो इसका मतलब आप हमारी मदद नहीं चाहते अगर आप हमारी मदद नहीं चाहते बिलकुल भी तो क्या motion sensor को फिर से जला सकते हो जैसे अभी आप light जला रहे थे फिर से एक बार जला सकते हो ये देख जलगी ना ठीक है ठीक है आप फिर से चले जाएए मैं बस आपसे एक आखरी सवाल पूछना चाहूँगा उसके बाद में आपके जवाब पे निर्भर करेगा कि हम आगे और बात करेंगे कि नहीं एक बारा पीछे चले जाएए मेरा आखरी सवाल आपसे यही है क्या आप ये चाहते हो कि हम यहाँ से चले जाएं अगर आप ये चाहते हो कि हम यहाँ से चले जाएं तो फिर से इसमें कुछ लाइट जला दो दोनों में से किसी भी गैजट के साथ में कुछ भी छेड़ चाड़ करके देखो अगर आप ये चाहते हो कि हम यहाँ से चले जाएं भाई साब ये चाहर हैं हम यहाँ से चले जाएं और मेरी तरफ कर समझू एक बार मैं आपको एक चीज बता दूँ ये सब जो हो रहा है ये कैसे हो रहा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ इदर आओ गूम के हमारी दूरी तो है काफी हमारी दूरी नो डाउट हमारी दूरी काफी है मैं सिर्फ आपको यही दिखाना चाहर हूँ कि जो मोशन सेंसर जलता है ये कैसे जलता है वही चीज में आपको दिखाने के लिए ये सब जो अभी तनी बार में ये सवाल जवाब हुए है ना ये सब कैसे हुए है इसके लिए किसी थर्ड परसन की जुरत नहीं है जो वहाँ पर जाके मोशन सेंसर को जला रहा है दूरी हमारे बीच में काफी उसका मूब भी हमारी साइड में नहीं है तो लोगों को यह लगता है कि यार उसका तो मूब भी इनके साइड में नहीं है इनके बीच में दूरी भी काफी है फिर भी मोशन सेंसर में जवाब आ रहे तो कैसे आ रहे है उसका रीजन यही है कि यहां से ना इतनी दूरी से खड़ा हो कि भी ना मैं हर सवाल के बाद में या तो इदर से थोड़ासा हाथ यह ला दे रहा था बनाते हैं किसी भी गैजट के थूरू और मैं यहीं चीज हमेशा बोलता हूं कि यह दो चीज़े सामने रखी हुई अगर किसी एक गैजट के अंदर रिस्पॉंस आ रहा है तो दूसरे में भी तो आएगा यह आएगा दोनों चीज़े साथ में रखी हुई है अब मोशन सेंस सिर्फ यहां पर कैमरामेन खड़ा था यहां पर मैं खड़ा था सवाल के बाद में बस मैं इदर से हलका सा आतिला रहा था उसमें काम हो जा रहा था ऐसी कोई जरूरत नहीं कि तुम्हें तीन बंदे चार बंदे चीज़ों दूसरी तरफ छुप छुपके तुमारे लिए बहुत ही इजी टू मैन्यूपलेट चीज है मेरे को ऐसा लगता है कि अभी तक मैंने जितने भी गैजट यूज़ करें है ना नाइट विजन कैमरा वगएरे को अगर हम अटा दे तो यह चीज़े ना मेरे को लगता है कहीं ना कहीं ना यह चीज़े ना आपको एक नहीं दे सकती कि जो इन में रिस्पोंस आएं वो किसी स्पीरिट के द्वारा हैं क्योंकि इन सब को मैन्यूपलेट किया जा सकता है आप एमेफ मीटर का मैंने आपको एक डिटेल में वीडियो बना के दिखाई थी भाई उस पूरे शमशान घाट में मैंने आपको पूरी दिखाई थी मेफ मीटर में कैसे हम रिल चला चला कि इसके अंदर पांच पांच लाइटे भी जला दे रहे थे मोशन सेंसर का भी मैंने आपको दिखा दिया बस अलका सा इतना सा कर्दोस में भी जल जाएगा और ऐसा निये कि मैं और भी दूर चला जाता ना तो हो सकता है म अच्छे फिट दूर चला जाता ना तब भी एमोशन कैप्चर कर लेता क्योंकि रेंज होती है वही 15 फूट की रेंज होती है मोशन सेंसर की तो वह कैप्चर करेगा ही करेगा ठीक है मैं का आपको एक बार दिखा तो दूँ यहां पे तो शुरू में जब मैंने इन्वेस् करी थी उसके बाद में फिर जब कुछ नहीं हुआ तो मैं का अब लास्ट में जब यहां पे कुछ है ही नहीं तो लास्ट में मैं आपको दिखा तो दूँ के मोशन सेंसर के साथ में कैसे छेड़ चाड़ करी जा सकती है आप में से कुछ लोगों को स्टार्टी में जब बा सब्सक्राइब करके रखो इस चैनल के हर वीडियो देखो क्योंकि जितना क्वालिटी कंटेंट आप देखोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा आप अगर देखना चाहोगे भूत प्रेतों की फरजी वीडियो तो कहीं ना कहीं आपको ना साइक्लोजीकली डिस्टर भी करेगी वो आपको प्रोफिट कुछ नहीं दे रही है आप बेशक उसको नकली वीडियो मान के देख रहे हो आप सिर्फ उसको ऐसे एंटर्टेन्मेंट देख रहे हो आप यह मान रहे हो कि हाँ उसमें जो एक्टिवीटी हो रही है वो नकली है लेकिन मेरे को मज़ा आ यह मैं को बस एंटर्टेन्मेंट ले ना आप वो देख रहे हो लेकिन वो चीजज जब आप रेगुलर्ली वह वालग केंटेन्ट जब आप कंजूम कर रहे हो ना तो वो आपको साइकोलोजिकली एफेक्ट करेगी और वो चीजज़ आपको तब परेशान करेगी जब आप कभी अकेले होगे, अंदेरे में हो गया, ऐसी जगा होगे, तब आपके दिमाग में ना, उस छोटे से कौने में वो चीजे है, वो यादे रहींगी, कि यार वो फ़लाना फ़लाना यूट्यूबर गया था, उसके साथ में ऐसा हो गया, वैसा हो गया, जो आप घर में अराम से बैठ कर लाई टोन करके इसी में बैठ कर देख रहे थे सिरफ एंटेटेन्मेंट के लिए वही चीज आपका डर बन के आपको वहाँ पे निकल के दिखाएगी तो भाई ऐसे कंटेंट को कंजूम करना ही बंद कर दो जो आपको नुकसान पोचाए ठीक है अच्छा कंटेंट देखो जैसा मैं बना रहा हूँ और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करो